Welcome to my YouTube channel Multi Talent A to Z. आज हम आपके लिए एक जादुई पेड़ की कहानी लेकर आए हैं जिससे हम सबको Motivation मिलने वाला है। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक बड़ी छोटी सी कहानी है पुराने जमाने के घनघोर जंगल की, जिसके अंदर इच्छा को पूरा करने वाला पेड़ था। उस पेड़ के बारे में बहुत कम लोगों को पता था, क्योंकि उसे घनघोर जंगल में कोई जाता नहीं था। एक ऐसा जंगल जहां सूरज की किरणें भी बहुत मुश्किल पहुंच पाती थी। एक बार एक कलाकार वहां से निकल रहा था और उसे उस पेड़ के बारे में कोई अंदाजा नहीं था। अब सहयोग यह था कि इस पेड़ के नीचे आराम करने के लिए रुका। अपने साथ घर से खाना लाया था, उसने खाना खाया और उसने सोचा कि थोड़ी देर आराम कर लेता हूं, नींद ले लेता हूं, उसके बाद चल दूंगा। और जब वह सोया तो उसकी नींद इतनी लंबी रही कि वो सीधा शाम में जगह। तब तक आसपास अंधेरा हो चुका था। उसे लगा कि अब तो मुझे यहीं रात बितानी होगी, इसके अलावा मेरे पास कोई चारा नहीं। फिर उसको भूख लगा और उसके दिल में एक इच्छा जागृत हुआ कि कहीं से खाना मिल जाता तो मैं पेट भरकर खा लेता। कमाल की बात यह हुई कि उसके सामने पकवानों से भरी हुई एक थाली आ गई। उसे बहुत भूख लग रही थी, इसलिए उसने ज्यादा सोचा नहीं, चुपचाप खाने लग गया और भरपेट उसने खाने का मजा लिया। एक से बढ़कर एक पकवान थे। उसने खाना खा लिया तो उसके मन में एक और इच्छा हुई कि कहीं से कुछ पीने को मिल जाता। उसके सामने शरबत के दो बड़े बड़े ग्लास आ गए। वह बहुत खुश हुआ और उसने वह शरबत भी पी ली और यह नहीं सोचा कि यह कहां से आ रहा है। उसके मन में एक और इच्छा हुई कि जब इतना सब कुछ हो ही रहा है तो कहीं से तकिया आ जाता, सिरहाने लगा लेता। ऐसे पेड़ के यहां आराम करने में दिक्कत आ रही है। उसकी आंखों के सामने कमाल ये हुआ कि उसको तकिया सिरहाने लगी मिली। सिरहाने रखने के बाद वह जब आराम के लिए लेटा तो बस यह सोचने लगा कि यह सब हुआ कैसे। उसके दिमाग ने अब काम करना शुरू किया कि मैं सिर्फ सोचा तो खाना आया कैसे, शरबत आई कैसे और तकिया आया कैसे। कहीं यहां पर कोई भूत तो नहीं है। बस उसके मन में ये इच्छा की बात आई और सच में वहां भूत आ गया। जैसी उसने भूत को देखा तो उसके मन में पहले विचार यही आया कि कहीं ये भूत मुझे खा न जाए, क्योंकि इसीलिए उसने मुझ तक शरबत पहुंचाई, खाना पहुंचा, पकवान पहुंचाया। बस उसने सोचा और भूत ने उसे खा लिया, क्योंकि वो इच्छा को पूरा करने वाला पेड़ था। जो सोचो वैसा ही वहां पर होने लगता था। यह कहानी उस कलाकार की, उस इच्छा को पूरा करने वाला पेड़ की और उस जंगल की नहीं, बल्कि आपकी और हमारी है। हमारा दिमाग इस दुनिया का सबसे बड़ा इच्छा को पूरा करने वाला पेड़ है।
लेकिन कमाल की बात यह है कि हम हमेशा नेगेटिव सोचते हैं और वैसा ही घटने लगता है। बारिश हो रही होती है और हम यह सोचते हैं कि कहीं बीमार ना पड़ जाए और फिर बीमार पड़ जाते हैं। जब हमारा व्यापार शुरू करते हैं, बिजनेस शुरू करते हैं, तो मन में थॉट आता है कि कहीं घाटा ना हो। घाटा भी होने लग जाता है। नौकरी में जाते हैं तो सोचते हैं कहीं आज बॉस ना डांट दे और बॉस डांटना भी लगता है। हम हमेशा उल्टा ही सोच रहे होते हैं। जीवन में जैसा सोचेंगे, यह इच्छाओं को पूरा करने वाला पेड़, जो कि आपका ब्रेन है, यह अवचेतन मन उन्हीं सारी चीजों को पूरा करने में जुड़ जाएगा। इसकी सारी शक्ति आपकी सोच को जागृत करने में, उसको साकार करने में जुड़ जाएगी। इसीलिए छोटी सी कहानी का सार यह कहता है, जैसा सोचोगे वैसा पाओगे। इसलिए सोचना पॉजिटिविटी के साथ शुरू कीजिए, वरना जीवन में आपका इच्छाओं को पूरा करने वाला पेड़ एक भूत को लेकर आएगा और वह भूत आपको खा जाएगा। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले।